नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग प्रयागराज GIC प्रवक्ता इतिहास प्रैक्टिस सेट 20 में। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, अगर आप लोग इससे पिछला प्रैक्टिस सेट 19 तक वीडियो देखना चाहते हैं तो उसका एक प्लेलिस्ट बना हुआ है जिसका नाम है UP pgt इतिहास, और उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, तो वहां से भी पिछले 19 प्रैक्टिस सेट देख सकते हैं। इसके अलावा एक और आवश्यक सूचना, अभी तक आप लोगों ने मेरा संपूर्ण इतिहास का मास्टर वीडियो नहीं देखा है तो उस वीडियो का भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, तो उसको भी जाकर देख लीजिए। बहुत ही अच्छे क्वेश्चन का कलेक्शन किया गया है। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर वन है इसमें, 18वीं शताब्दी में भारत में फ्रांसीसी कंपनी की वास्तविक स्थिति के बारे में निम्नलिखित में से क्या सत्य है? क्या सत्य है इसमें पूछ रहा है। यह एक निजी कंपनी थी, यह फ्रांसीसी सरकार द्वारा समर्थित निजी कंपनी थी, या यह मुख्य रूप से सरकारी उपक्रम था, या यह भारत में व्यापार करने वाले फ्रांसीसी व्यापारियों द्वारा नियंत्रित थी। तो इसमें क्या सत्य है ये आंसर ढूंढना है आप लोगों को। तो इसमें आंसर होगा देखिए सी, यह मुख्य रूप से सरकारी उपक्रम थी। यह मुख्य रूप से सरकारी उपक्रम थी। क्वेश्चन नंबर दो है, निम्नलिखित में से कौन अवध का नवाब अपने दरबार में ब्रिटिश राजदूत रखने को राजी हो गया? कौन था अवध का नवाब? सादत खां, सफदरजंग, आसफुद्दौला या शुजाउद्दौला? इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा डी, शुजाउद्दौला। तो शुजाउद्दौला अवध का नवाब था जिसने अपने दरबार में ब्रिटिश राजदूत रखने को राजी हुआ था। क्वेश्चन नंबर तीन है, निम्नलिखित में से किस मराठा सरदार ने 1719 में मुगल बादशाह को अपदस्थ करने में सैयद बंधुओं की सहायता की थी? तो मराठा सरदार का नाम पूछ रहा है जिसने सैयद बंधुओं की सहायता की थी मुगल बादशाह को अपदस्थ या पद से हटाने में। क्या नाम था? दिया है शिवाजी द्वितीय, साहू या बाजीराव या बालाजी विश्वनाथ। इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा डी, बालाजी विश्वनाथ।
तो बालाजी विश्वनाथ ये मराठा सरदार थे जो 1719 ईस्वी में फर्रुखसियर को अपदस्थ करने में मराठा पेशवा बालाजी विश्वनाथ ने सैयद बंधुओं की सहायता की थी। क्वेश्चन नंबर चार है, पानीपत के तृतीय युद्ध के समय जाट शासक सूरजमल की क्या भूमिका थी? दिया है उसने मराठों की सक्रिय सहायता की, उसने अहमद शाह अब्दाली की सहायता की, वह इस युद्ध से अलग रहा, उसकी सेना ने मराठों की केवल आंशिक सहायता की। इसमें करेक्ट आंसर क्या होगा? यानी तृतीय युद्ध में जाट शासक सूरजमल की क्या भूमिका थी? तो इसमें भूमिका थी वह जो है इस युद्ध से अलग रहा, यानी पानीपत के तृतीय युद्ध से अलग रहा। क्वेश्चन नंबर पांच है, बंदा सिंह को किस बादशाह के आदेश से मृत्युदंड दिया गया? बंदा सिंह को दिया है इसमें बहादुर शाह प्रथम, जहांदार शाह, फर्रुख सियर या रफीउद्दौला। इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, फर्रुख सियर। फर्रुख सियर के आदेश से जो है बंदा सिंह को मृत्युदंड दिया गया था। क्वेश्चन नंबर छह है, निम्नलिखित जाट नेताओं के नाम सूची के नीचे दिए गए कूट के अनुसार कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए। दिए है राजा राम, सूरजमल, गोकुल, चूड़ामन। इसमें कालानुक्रम यानी समय सबसे पहले कौन थे, इसके बाद कौन थे, इसमें बैठाना है आप लोगों को। तो चलिए इसका आंसर जो है, अगर कोड इसमें देखेंगे तो गोरा चूसू ये कोड है इसका। देखिए गोरा यानी गोकुल, इसके बाद राजा राम, तो सी और बी दोनों में दिया है तीन एक। चूसू यानी चार, इसके बाद दो, बी वाला सही होगा इसमें। इसका कोड याद कर लीजिएगा, अगर ऐसा आता है तो गो रा चू सु, सब जो राजाओं के नाम है या शासक है उनके पहला शब्द लिया गया है। गोरा से गोकुल हो जाएगा, रा से राजा राम और चू से चूड़ामन और, और सु से सूरजमल। ये है चारों का बी वाला आंसर इसमें करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर सात है, प्रथम आंग्ल सिख युद्ध में सिख पराजित हुए, निम्नलिखित में से किसने अंग्रेजों की सहायता की थी? दिया है लाल सिंह, तेजा सिंह, गुलाब सिंह या कलक सिंह। तो इसमें आंसर हो जाएगा ए, लाल सिंह। यानी लॉर्ड हार्डिंग के समय प्रथम आंग्ल सिख युद्ध हुआ था 1845-46 में, 45-46 है प्रथम आंग्ल सिख युद्ध लॉर्ड हार्डिंग के समय। तो सिख सरदारों के विश्वासघात के कारण जो है इसमें अंग्रेज जो है विजयी रही। और विश्वासघात कौन किया था? लाल सिंह। अंग्रेजों ने जो है लाल सिंह को सिखों के साथ विश्वासघात तथा वजीर का पद देकर पुरस्कृत किया था ये।
क्वेश्चन नंबर आठ देखिए, स्वतंत्र राज्य बंगाल की राजधानी थी। स्वतंत्र राज्य बंगाल की राजधानी थी कहाँ पर? ढाका, मुर्शिदाबाद, अलीनगर या मिदनापुर में। तो स्वतंत्र राज्य बंगाल की राजधानी कहाँ पर थी? मुर्शिदाबाद में। मुर्शिदाबाद। और बंगाल के स्वतंत्र राज्य का संस्थापक था मुर्शिद कुली खां और अपने ही नाम पर रखा था मुर्शिदाबाद। क्वेश्चन नंबर नौ है, निम्नलिखित में से किसने 1771 में शाह आलम को इलाहाबाद छोड़कर अपनी पैतृक राजधानी दिल्ली से शासन करने में सहायता की थी? दिया है अहमद शाह अब्दाली, सूरजमल या निजाम उल मुल्क या मचदी सिंधिया या महादजी सिंधिया। इसमें आंसर हो जाएगा महादजी सिंधिया। क्वेश्चन नंबर दस है, निम्नलिखित में से किस पक्ष ने इलाहाबाद की संधि 1765 में भाग लिया था? कौन कौन भाग लिए थे इलाहाबाद की संधि में? देखिए इसमें आंसर हो जाएगा शाह आलम, रॉबर्ट क्लाइव और सुजाउद्दौला। क्वेश्चन नंबर दो है, सुमेलित करने के लिए इसमें ऑप्शन नहीं लिखा है, बस सुमेलित करके दिखा दे रहे हैं। ये सब नए राज्य हैं और इसके संस्थापक कौन है ये पूछ रहा है इसमें। तो हैदराबाद के संस्थापक किसको कहा जाता है? निजाम उल मुल्क को। अवध का संस्थापक किसको माना जाता है? सादत अली खां। बंगाल के संस्थापक कौन था? तो बंगाल के संस्थापक थे मुर्शिद कुली खां। अर्काट के संस्थापक सादतुल्ला खां। इस प्रकार ये सुमेलित है। क्वेश्चन नंबर बारह देखिए, निम्नलिखित देशों में से किसने भारतीय कपड़ों के आयात पर रोक नहीं लगाई अथवा भारी चुंगी लगाई थी? स्पेन, इटली, फ्रांस या हॉलैंड ने? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी, हॉलैंड ने। क्वेश्चन नंबर तेरह है, सूती कपड़ों के उत्पादन पर से आयात कर घटाने के लॉर्ड लिटन के निर्णय निम्नलिखित में से किसे लाभ मिला? ब्रिटिश उद्योग को, भारतीय उद्योग, उद्योग को या भारत सरकार को या भारत की जनता को? तो इसमें आंसर हो जाएगा ब्रिटिश उद्योग को। क्वेश्चन नंबर चौदह है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन ब्रह्म विवाह अधिनियम के विषय में सही नहीं है? सही नहीं है ये पूछ रहा है, इसमें ध्यान दीजिएगा। दिया इसने बाल विवाहों को गैर कानूनी बना दिया, इसके अंतर्जातीय विवाहों को मंजूरी दी, इसने विधवा विवाहों को मंजूरी दी, इसने बहु विवाह पर रोक नहीं लगाई। इसमें कौन सा सही नहीं है? तो डी वाला आंसर सही नहीं है, इसने बहु विवाह पर रोक नहीं लगाई। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, दादा भाई नौरोजी ने प्रथम बार भारतीय धन के इंग्लैंड को निकासी को अपने किस लेख में स्पष्ट किया? दिया है इंग्लैंड्स डेप्ट टू इंडिया या the want and means of India, on the commerce of India या उपयुक्त में से कोई नहीं। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा England debts to India. Question number 16 है, निम्नलिखित में से सर्वप्रथम भारत में सहायक संधि पर हस्ताक्षर किसने किया? तो सबसे पहले जो है सहायक संधि पर हस्ताक्षर किसने किया? तो सबसे पहले किया था सहायक संधि पर हस्ताक्षर हैदराबाद के निजाम ने। हैदराबाद के निजाम ने सत्रह सौ अंठानवे ईस्वी में, हैदराबाद के निजाम ने। हाँ, अगर अवध के नवाब पूछेगा तो कब किए थे, तो इसका डेट अगर याद करेंगे तो 1801 ईस्वी, 1801 में। पेशवा की अगर बात करेंगे तो ये भी 1801 ही ईस्वी में। भोसले की बात करेंगे तो 1803 ईस्वी में। तो इस ऑप्शन के अनुसार सबसे पहले जो है सत्रह सौ अंठानवे में हैदराबाद के निजाम ने सहायक संधि पर हस्ताक्षर किया था। क्वेश्चन नंबर 17 देखिए, निम्नलिखित में से कौन डलहौजी की सबसे भयंकर राजनीतिक भूल सिद्ध हुई? पंजाब का अधिग्रहण, निचले बर्मा पर अधिकार या गोद लेने की प्रथा का निषेध या अवध का अधिग्रहण। इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा डी, अवध का अधिग्रहण। क्वेश्चन नंबर 18 है, सत्रह सौ तिरानवे की अस्थायी भूमि व्यवस्था के द्वारा भूस्वामित्व किसको मिला था? सत्रह सौ तिरानवे की, सत्रह सौ तिरानवे की अस्थायी भूमि व्यवस्था के द्वारा भूस्वामित्व को, भूस्वामित्व किसको मिला था? दिया है व्यक्तिगत रूप से किसानों को या जमींदारों को या ग्राम सभाओं को या राज्य को। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, जमींदारों को। क्वेश्चन नंबर 19 है, भारत में डचों द्वारा प्रथम फैक्ट्री कहाँ स्थापित की गई? तो भारत में डचों द्वारा प्रथम फैक्ट्री कहाँ पर स्थापित की गई थी? मछलीपट्टनम, चिनसुरा, कासिम बाजार या कारिकल में। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, मछलीपट्टनम में। कहाँ पर? मछलीपट्टनम। मछलीपट्टनम या मुसलीपट्टनम भी नाम देता है, दोनों एक ही नाम है। क्वेश्चन नंबर 20 देखिए, निम्नलिखित में से रुहेलखंड में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेता कौन था? तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेता पूछ रहा है, कौन था इसमें? <clears throat> हसन खां, पीर अली, खान बहादुर खां या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा C, Khan Bahadur Khan. Question number 21 है, अठारह के विद्रोह के पश्चात अवध के तालुकदारों की नई भूमिका क्या थी? दिया है राजनीति में उनकी रुचि, उन्होंने संगठित होकर अंग्रेजी में संघर्ष किया, वे कांग्रेस के समर्थक बन गए, वे अंग्रेजों के गहरे मित्र बन गए। तो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा डी, वे अंग्रेजों के गहरे मित्र बन गए। क्वेश्चन नंबर 22 है, निम्नलिखित घटनाओं को नीचे दिए कूट के अनुसार कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए। सूरत कांग्रेस, साबरमती से डांडी आश्रम की यात्रा, रोलट एक्ट या गांधी इरविन समझौता। देखिए इसमें आंसर हो जाएगा बी वाला सही होगा। सबसे पहले हुआ था कांग्रेस, सूरत कांग्रेस 1907 में। साबरमती अगर आश्रम की बात करें डांडी यात्रा की तो 1930 में, रोलट एक्ट की बात करेंगे तो 1919 में, गांधी इरविन समझौता की बात करेंगे तो 1931 में। इस हिसाब से इसका आंसर बी होगा। क्वेश्चन नंबर 23 है, निम्नलिखित में से कौन भारत में प्रथम महिला विश्वविद्यालय के बनने में कारण था? तो प्रथम विश्वविद्यालय बनने में कारण था ईश्वरचंद्र विद्यासागर, ईश्वरचंद्र विद्यासागर दिया है, श्रीमती रमाबाई, डी के कर्वे या महादेव गोविंद रानाडे। तो कौन था इसमें? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी के कर्वे। सी वाला आंसर होगा डी के कर्वे। क्वेश्चन नंबर 24 है, बंगाल में मुस्लिम पुनर्जागरण के पिता थे। दिया है सर सैयद अहमद खां, अमीर अली, नवाब अब्दुल लतीफ़ खां या नवाब सलीमुल्लाह खां। इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, नवाब अब्दुल लतीफ़ खां। क्वेश्चन नंबर 25 है और अंतिम क्वेश्चन है, महात्मा गांधी क्षणिक भूत की भांति धूल उड़ाते हैं, अस्तर नहीं उठाते, यह कथन किससे संबंधित है? ऑप्शन दिया है भीमराव अंबेडकर, मोहम्मद अली जिन्ना, सुभाष चंद्र बोस या विनायक दामोदर सावरकर ने। इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, भीमराव अंबेडकर ने। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।